सबसे पहले आपको ज्ञान प्राप्त करना है, आपको कोई चीज़ जाननी है, तो आप अनुभव मतलब एम्पेरिकल, जिसको आप कहते हैं ऑब्जर्वेशन से, आप देख के समझें, आप देख के जो आंखें दिखाए उसको समझें, ठीक है। तो ये क्या चीज़ है, मान लीजिए चाय है, है ना, तो सबको चाय दिख रही है, कप दिख रहा है, अच्छा, तो ये क्या है, चाय है या कप है, यानी कि ये कैसा हो गया, ये जनरलाइजेशन हो गया, ठीक है, क्योंकि आप इसको ऊपर के सतह पर देख रहे हैं। ये इस स्तर तक केवल अगर आप देखते हैं तो उसको कहा जाता है ऑब्जर्वेशन, और ऑब्जर्वेशन के कारण भी आप जनरलाइजेशन पे पहुंचते हैं, और जनरलाइजेशन होता है सर्वाधिकारवादी, ठीक है। एक तरीका है रैशनल, तर्क के माध्यम से। तो तर्क के माध्यम से भी किसी चीज़ को समझा जाता है, इससे भी हम यूनिवर्सलिज्म की ओर जाते हैं। जैसे प्लेटो ने कहा, इनफैक्ट प्लेटो ने कहा कि अगर हमें किसी भी चीज़ मतलब एक यूनिवर्सल ज्ञान प्राप्त करना है तो तर्क के माध्यम से हम उसे डेवलप करें। तो इन दोनों मेथड्स, ये जो ज्ञान आपने प्राप्त किया ज़रूरी नहीं है सही हो, जो तार्किक हो वही सत्य हो ये ज़रूरी नहीं। तो एक तीसरा मेथड होता है जिसको हम कहते हैं अनुभव। तुम ले लो अनुभव, एक्सपीरियंस। आजकल जैसे स्कूलों में एक्सपीरियंशियल लर्निंग की अनुभव पर आधारित ज्ञान। अब अनुभव पर जो आधारित ज्ञान होगा वो सर्वाधिकारवादी नहीं होता। क्यों? क्योंकि प्रत्येक व्यक्ति का अनुभव अलग अलग है। चाय देखने में चाय है, लेकिन हर इंसान जब पिएगा तो उसकी अपनी पसंद होगी और उसका इस चाय का अनुभव अलग अलग होगा, ठीक है। तो ये कौन सी मेथडोलॉजी की बात करती है? एक्सपीरियंस, ज्ञान, वास्तविक ज्ञान क्या है?
वो नहीं जो तर्क के आधार पर आया, वो भी नहीं जो देख कर आया, वो जो अनुभव किया। और चूंकि सभी लोगों का अनुभव अलग अलग है, इसलिए अनुभव पर आधारित ज्ञान ही प्रजातांत्रिक है।